Hey guys welcome back to my channel मैं भावी, कैसे हैं आप लोग? I hope सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो फ्रेंड आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आप लोगों के चेहरे में भी बहुत सारे अनचाहे ब्लैक तिल ब्राउन तिल हो गए हैं तो कैसे इसको रिमूव करना है, आज हम ये जानेंगे। देखिए, अगर आप लोग चाहते हैं कि कुछ ही टाइम में आपके चेहरे के ब्राउन तिल ब्लैक तिल पूरी तरीके से रिमूव हो जाए तो जो मैं बताने वाली हूँ, जैसे मैं बताने वाली हूँ सेम आप लोगों को भी वैसे ही करना है। उसके बाद देखना कुछ ही टाइम बाद आपका चेहरा बिल्कुल ही साफ हो जाएगा। जितने भी आपके चेहरे में अनचाहे ब्राउन तिल और ब्लैक तिल हैं, वैसे तो अगर हमारे चेहरे में एक आध तिल हो तो ये हमारे चेहरे की खूबसूरती को बढ़ा देता है, लेकिन अगर हमारे चेहरे में बहुत सारे अनचाहे तिल हो जाए तो ये हमारे चेहरे की जो खूबसूरती है वो पूरी तरीके से ख़राब कर देता है। तो देखिए, ज़्यादा देर ना हो जाए, इससे पहले आप लोग अपने ब्राउन तिल ब्लैक तिल चेहरे से पूरी तरीके से हटा लीजिए। देखिए, अगर आप लोग लापरवाह करेंगे, मतलब इसे अच्छे से रिमूव नहीं करेंगे, इसका इलाज टाइम पे नहीं करेंगे, तो हो सकता है आगे जाके सर्जरी भी करनी पड़ सकती है, क्योंकि ये चेहरे में बहुत सारे जब तिल हो जाते हैं तो ये हमारे चेहरे को पूरी तरीके से ख़राब कर देते हैं। तो I hope जैसे मैं बताने वाली हूँ वैसे ही सारे स्टेप आप फॉलो करेंगे तो देखना कुछ ही टाइम बाद आपकी ये प्रॉब्लम पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगी। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए फटाफट से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन हाँ, इससे पहले अगर फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और हाँ, वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक कर दें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना। तो आइए फटाफट से जान लेते हैं कैसे हम अपने चेहरे के अनचाहे ब्राउन तिल ब्लैक तिल को रिमूव कर सकते हैं।
सो फ्रेंड, मैंने यहाँ पे एक खाली बॉल लिया। अब मैं इसमें एक चम्मच ऐड कर रही हूँ बेकिंग सोडा, एक चम्मच मैं यहाँ पे ऐड करूँगी कैस्टर ऑयल। हाँ जी, दोनों को एक एक चम्मच की क्वांटिटी लेनी है और आपस में अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक थिक हमें पेस्ट इसका तैयार कर लेना है। बेकिंग सोडा और कैस्टर ऑयल के साथ मिलाए जाने पर यह त्वचा को एक्सफोलिएट करता है और धीरे-धीरे तिल को हटा देता है। यह साथ ही चेहरे पर निशान भी नहीं छोड़ता है और चेहरे के जो हमारे चेहरे में ब्राउन तिल, काले तिल, उसके अलावा जो हमारे चेहरे पे छोटे-छोटे निशान पड़ते हैं ना, काले दाग धब्बे, उनको भी ये अच्छे से हटा देता है। देखिए क्या करना है, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे कि मैंने एक थिक पेस्ट बना लिया है, सेम आप लोगों को भी ऐसे ही कर लेना है। अब देखिए मैं क्या करूँगी, सबसे पहले जब आप इसे इस्तेमाल करेंगे चेहरे को अच्छे से क्लीन करना है, धो लेना है, पानी से वॉश कर लेना है, उसके बाद ही हमें इसे इस्तेमाल करना है। ठीक, तो मैंने यहाँ पे लिया है एक ईयर बड, इसे लेना है। इसके बाद इसके मदद से जो हमने पेस्ट इसका थिक बना रखा था उसे इस तरीके से जहाँ पर हमें तिल है, हमारे तिल है चेहरे में, चाहे ब्राउन तिल हो ब्लैक तिल हो, उसी एरिया में आप लोगों को इस तरीके से लगा लेना है। जैसे कि आप लोग मुझे देख रहे होंगे, सेम आप लोगों को भी ऐसे ही लगाना है।
उसके बाद क्या करना है, इसको चाहो आप ट्वेंटी मिनट, थर्टी मिनट, जितना भी आपके पास टाइम है उतना रख सकते हो। मिनिमम इसका टाइम ट्वेंटी मिनट ही रखें। अगर आप ट्वेंटी मिनट तक रख पाएँ तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो टेन मिनट तक तो ज़रूर इसे अपने चेहरे पे लगा के छोड़ दें। उसके बाद नॉर्मल पानी से साफ कर लें। आप चाहो तो इसे पूरे नाइट भी अपनी स्किन में लगा के छोड़ सकते हैं, जल्दी तिल आपके हट जाएंगे।
सो फ्रेंड, ये था वो तरीका जिससे कि आप अपने चेहरे के अनचाहे तिल रिमूव कर सकते हैं। देखिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, जैसे मैंने बताया है आप लोगों को सब कुछ वैसे ही करना है। उसके बाद देखना आपके चेहरे के अनचाहे तिल जो है पूरी तरीके से हट जाएंगे। साथ ही साथ आपके चेहरे में कोई काले दाग धब्बे होंगे वो भी इससे ठीक हो जाएंगे। तो आप लोग थोड़ा बहुत टाइम दीजिए। देखिए थोड़ा बहुत टाइम तो लगता ही है, अगर आप सही तरीके से करेंगे, थोड़ा बहुत टाइम इस चीज़ को देंगे तो एक टाइम बाद आपके चेहरे के जो अनचाहे तिल हैं, दाग धब्बे हैं, पूरी तरीके से हट जाएंगे। साथ ही साथ एक फ़ायदा आप लोगों को और भी होगा, आपकी स्किन काफ़ी अच्छी सुंदर नजर आएगी इसके, क्योंकि जो आपके चेहरे में अनचाहे तिल है ना, उसके वजह से आपकी खूबसूरती पूरी तरीके से ख़राब हो गई है। लेकिन अगर आप लोग ये करेंगे तो देख लेना कुछ ही टाइम बाद वन वीक भी लग सकता है या फिर एक एक मंथ लेके चलो। अगर एक मंथ आप लोगों ने इस चीज़ को ट्राई कर लिया, सही तरीके से इसका इस्तेमाल कर लिया, तो आपके चेहरे के जो अनचाहे तिल, अनचाहे दाग धब्बे या काले दाग धब्बे जो पड़ जाते हैं हमारे चेहरे में, तो वो भी आपके रिमूव हो जाएंगे। तो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। मैं मिलती हूँ अपने अच्छे से न्यू वीडियो के साथ। Thank you so much, bye bye.